स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में, और आज हम बात करेंगे कि लद्दाख को छठी अनुसूची में शामिल करने की मांग क्यों की जा रही है। आखिर क्या हुआ 2019 के बाद जब ये बहुत ज़्यादा खुश थे कि अब हमारी बातें शायद जो है वो Parliament तक पहुंच पाएंगी, हम Union Territory में आके बहुत खुश हैं। और अब दो साल में ऐसा क्या हो गया कि तेरह दिसंबर को इन्होंने बंद की घोषणा कर दी लद्दाख वालों ने। और यहाँ पर जो इकलौते एक एमपी आते हैं यहाँ से लद्दाख में, जामयांग तसेरिंग नामग्याल, उन्होंने भी Parliament के अंदर मांग उठा दी कि हमें छठी अनुसूची में डाला जाए। अब क्या-क्या सीखने वाले हैं, एक तो इनकी प्रॉब्लम क्या है कि ये छठी अनुसूची में जाना चाहते हैं, एक सेंटर की प्रॉब्लम, सेंटर इनको छठी अनुसूची में क्यों नहीं डालनी, अ, क्यों नहीं डाल सकती, और ये छठी अनुसूची है क्या, कितने राज्य छठी अनुसूची के अंदर आते हैं, छठी अनुसूची की पावर क्या है, सारी चीजें हम इसके अंदर कवर करने वाले हैं। तो आइए जरा अब यहाँ पर चर्चा की बात कर लेते हैं, अ, क्यों है ये चर्चा में। हाल फिलहाल में लद्दाख को यानी जो केंद्र शासित प्रदेश है यानी Union Territory है, उसको संविधान की छठी अनुसूची में डालने की मांग की गई है। क्यों की गई है? क्योंकि कहते हैं कि हमारी जो लैंड है, जो वहाँ का employment है या जो स्थानीय आबादी की जो संस्कृति है उसको बचाना है, एक तो ये मांग है। अभी आएंगे इसके ऊपर चर्चा करने वाले। देखिए ये रहा मैप। आपको पता है कि दो हज़ार उन्नीस में, अ, जम्मू कश्मीर को दो हिस्सों में डिवाइड करते हुए इसका स्टेटहुड का दर्जा छीन लिया गया था दो हज़ार उन्नीस में। अब यहाँ पर लद्दाख एक Union Territory बना दिया गया था, जम्मू कश्मीर को भी एक Union Territory बना दिया गया था। लेकिन जम्मू कश्मीर को Union Territory तो बनाया गया था, लेकिन एक विधानसभा गठित करने की इनको पावर दे दी गई थी। अभी परिसीमन चल भी रहा है, लेकिन लद्दाख वालों को कुछ भी नहीं दिया गया। इकलौता यहाँ पर दो, यहाँ पर आप देखें तो लेह और ल-, कारगिल दो काउंसिल है यहाँ पर, और दोनों के अंदर एक ही एमपी है। जो एक एमपी है वो जाके वहां पे अपनी मांग उठाते हैं। अब जहां पर जितने एमपी हों, एमपी होंगे एक तरीके से वहां पर सरकार उतना ही तो ध्यान देगी। एक तरीके से मांग देखी जाए तो इनकी सही है, क्योंकि एमपी इनके पास एक है तो ये अपनी मांग, अपना ध्यान का, अपना सरकार का अपनी तरफ कैसे लेंगे? क्लियर। अब सरकार यहाँ पर जाए भी क्यों? तो एक तरीके से देखा जाए तो कि एक ही एमपी आते हैं तो एक एमपी के लिए क्या ही करें वहां पर। तो यहाँ पर इनको एक ऐसा डर भी सता रहा है। आपको पता है कि ये देखिए, ये जो मैंने अभी बात बोली है कि जम्मू कश्मीर का जब पुनर्गठन अधिनियम हुआ था दो हज़ार उन्नीस में, दो राज्य बना दिए, दो अलग अलग Union Territory बनाई गई थी जम्मू कश्मीर में। तो भैया विधायिका के साथ यानी एक तरीके से विधानसभा का वहां पर गठन किया जा रहा है, परिसीमन जैसे मैंने कहा चल रहा है। और लद्दाख को तो भाई कुछ नहीं दिया गया। इनको उम्मीदें थी हमें बहुत कुछ दिया जाएगा, लेकिन कुछ भी नहीं दिया गया। आ, इनको उम्मीदें ये थी कि जब हमें, आ, जब हम जम्मू कश्मीर के साथ हमारी इतनी सुनी नहीं जा रही थी, अब शायद हमारी सुनी जाए। यहाँ पर लेह के अंदर आप बुद्धिज्म के लोग ज़्यादा हैं और कारगिल के अंदर मुस्लिम बहुल जनसंख्या है। क्लियर। आओ जरा देख लेते हैं इनकी प्रॉब्लम क्या है। ये है वो, इनका नाम है जामयांग तसेरिंग नामग्याल। मैं इनका नाम लिख के लेके आया हूँ, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है इनको नाम मुझे याद करने में। तो ये थर्टीन दिसंबर को इन्होंने कहा है कि हम बंद करेंगे, उन्होंने बंद भी किया। एक तरीके से शांत रहने वाले लोग, इन्होंने बंद की घोषणा कैसे कर दी। इनकी जो डिमांड है कि हमें Sixth Schedule के अंदर डाला जाए, राज्यसभा और लोकसभा के अंदर हमारी सीट बढ़ाई जाए। देखिए जब भी सीट बढ़ेगी तभी यहाँ पर लोगों का ध्यान या फिर सरकार का ध्यान इनकी तरफ जाएगा, वरना तो जाएगा नहीं। यहाँ पर ये चीज़ें होंगी। आओ जरा देख लेते हैं।
छठी अनुसूची में डालने की मांग क्यों की गई? देखिए, Union Territory का कहना है, UT लद्दाख का कहना है कि अब जो प्रशासन है, जो वहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन है, वो पूरी तरीके से ब्यूरोक्रेट के हाथ में चला गया है, यानी इनके पास कुछ नहीं है। ब्यूरोक्रेट आएंगे, जो सेंटर नियुक्त करेंगे, वो यहाँ पर आके प्रशासन कर रहे हैं। एक तरीके से डेमोक्रेसी, इनकी पावर कम कर दी गई, डेमोक्रेटिक पावर कम कर दी गई है। क्लियर? अब जम्मू कश्मीर में तो थी, लेकिन जम्मू कश्मीर से भी ज़्यादा अब इनके पास प्रॉब्लम आ गई है। अब देखिए, जम्मू कश्मीर के अंदर एक बदली हुई आदिवासी अधिवास नीति, यानी जो रेजिडेंस है उसको डोमोसाइल में जब कन्वर्ट किया गया है, तो यहाँ पर एक डर ये भी हो गया है कि जो जहाँ की ज़मीन है, रोजगार है, जो वहाँ की सांस्कृतिक जो पहचान है, उसको लेकर लोगों को चिंता होने लग गई है। एक अब लद्दाख में देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट या फिर कहीं कंस्ट्रक्शन वर्क अब चल रहा है, होटल्स वहाँ पर निर्माण होने लगे हैं, तो एक तरीके का डर वहाँ पर बन रहा है। दूसरी चीज़ें यहाँ पर बोली गई है, जो Union Territory जो लद्दाख है, वहाँ पर दो ही काउंसिल है, एक तो कारगिल है, एक लेह है। लेह के अंदर बुद्धिज्म के लोग ज़्यादा हैं, कारगिल के अंदर मुस्लिम बहुल जनसंख्या है, जैसे मैंने कहा। अब यहाँ पर दोनों दोनों किसी को भी अनुसूची में नहीं डाला गया, छठी अनुसूची में नहीं डाला गया है। अब जिसके चलते क्या है, लद्दाख के पास कुछ एक लिमिटेड पावर है। लिमिटेड पावर बोले तो छोटा मोटा टैक्स ले सकते हैं, छोटा मोटा बिल्कुल मामूली सा। पार्किंग के लिए एक तरीके से जगह अलॉट कर सकते हैं कि यहाँ पार्क कर लीजिए, आपको यहाँ हम अलॉट करते हैं, और उसको लेकर थोड़ी मोटी फीस ले सकते हैं, और कुछ नहीं कर सकते। या फिर सरकार ने कहा कि आप छोटे मोटे भूमि को लेकर इनके ऊपर और आप अपना पावर ले लीजिए, तो इनको वो पावर है, बहुत बहुत लिमिटेड पावर है। इन जैसे ये अलग हुए हैं, इनको बहुत ज़्यादा उम्मीदें थी लद्दाख को, यानी Union Territory को, तो बहुत ज़्यादा खुश थे 2019 के अंदर कि हम UT बन गए हैं, शायद अब हमारी बात लोग सरकार सुन लेगी। लेकिन हुआ इसका उलट, कुछ नहीं सुना गया। दो साल में इनको इतना ज़्यादा चिंता हुई, इतना ज़्यादा इनको फिक्र हुई अपने कल्चर को लेकर, अपनी ज़मीन को लेकर, अपने employment को लेकर। employment से मैं बता दूं कि यहाँ पर जब दस हज़ार वैकेंसी, एक मिनट, दस हज़ार वैकेंसी खाली थी दो हज़ार उन्नीस में, आज की डेट में बारह हज़ार वैकेंसी खाली गवर्नमेंट की। तो कुछ थी, कुछ तो हो ही नहीं रहा यहाँ पर, तो ऑब्वियसली ये तो डिमांड करेंगे। अब यहाँ पर ये समझो जरा, NCST, NCST क्या है? देखिए, सरकार के द्वारा एक NCST जो है वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। सरकार ने NCST का गठन किया और कहा कि आप जाकर चेक करिए कि जो कह रहे हैं कि हम आदिवासी हैं ये सही है नहीं है, क्या इनको छठी अनुसूची में डालना चाहिए कि नहीं डालना चाहिए। तो सरकार ने इसका जो जब बनाया NCST को, इसको काम सौंपा NCST को, तो इन्होंने चेक किया, इन्होंने चेक किया तो इन्होंने पाया कि हाँ भाई लद्दाख को छठी अनुसूची में डाला जाना चाहिए। क्लियर? ये काम क्या करती है? देखिए, अनुसूचित जनजातियों यानी NCST काम क्या करती है? अनुसूचित जनजातियों के सामाजिक सांस्कृतिक अधिकारों की रक्षा करना इसका काम है, और इसको केंद्र ने ही लगाया था यहाँ पर इनकी जांच के लिए, और इन्होंने पाया कि हाँ इनको छठी अनुसूची में डाला जाना चाहिए, तो इन्होंने ही अपनी सिफारिश भी पे, मतलब दी है। अब यहाँ पर अगर छठी अनुसूची में डाला गया लद्दाख को तो इकलौता Union Territory होगा लद्दाख जो छठी अनुसूची में जाएगा। अब इसके लिए करना क्या होगा, एक संवैधानिक संशोधन करना होगा, यानी ऑब्वियसली यहाँ पर एक अमेंडमेंट करने की जरूरत पड़ेगी Constitution के अंदर, तभी इनको डाला जाएगा वहाँ पर। अब सिफारिशों के पीछे कारण भी सुन लो कि भी एनसीएसटी ने ऐसा क्या पाया कि इनको छठी अनुसूची में डाला जाए। तो उन्होंने कहा कि 90% जो जनसंख्या है वो आदिवासी है। लद्दाख में बाल्टी बेड़ा हो गया, बोट या बोटो ये जातियां हैं, ब्रोकपो हो गया या द्रोकपा हो गया, दर्द, शिन, चांगपा, गर्रा, सोम, परिगपा, ये सारी की सारी जो है वो एसटी कैटेगरी में यानी अनुसूचित जनजाति हैं। अब यहाँ पर जो द्रोकपा, बल्टी, चांगपा, ये जो समुदाय के जो लोग हैं उनकी एक अलग सांस्कृतिक विरासत है, तो उन्हें बचाना जरूरी है, उनको बढ़ावा देने की जरूरत है। क्लियर। अब कहा जा रहा है कि जब केंद्र शासित प्रदेश जब नहीं बना था, यानी Union Territory नहीं बना था लद्दाख, तो उससे पहले लद्दाख के लोगों के पास अपनी लैंड को लेकर कुछ अधिकार थे, कृषि को लेकर कुछ अधिकार थे, जिससे जो थे भारत के जो अन्य जो लोग हैं वो मतलब भारत देश के जो नहीं लद्दाख के बाहर के जो लोग हैं वो यहाँ पर ना आकर जमीन खरीद सकते थे, तो उनको प्रतिबंधित थे वहां पर कि भाई यहाँ पर जमीन नहीं खरीद सकते। लेकिन अब तो वो भी नहीं रहे इनके पास। छठी अनुसूची में अब देखिए, अब ये कह रहे हैं कि अगर हमें छठी अनुसूची में डाल दिया जाए तो हमारे पास जो है वो सस, हमारी जो पावर बढ़ जाएंगी। ऑब्वियसली छठी अनुसूची में काफ़ी सारी पावर्स हैं जो इनको मिल जाएंगी और ये अपना विकास जल्दी कर पाएंगे। ये विकास क्यों कर पाएंगे जल्दी? क्योंकि टैक्स लगाने की पावर आ जाएगी, कानून बनाने की पावर आ जाएगी, अपने अकॉर्डिंग प्रशासन चला पाएंगे। क्लियर यहाँ पर आओ जरा। अब ये तो होगी इनकी डिमांड की हमें क्यों डालना चाहिए, हमें एमपी ही हमें एक मिल रहा है, हमारी आवाज़ मतलब पहुंच नहीं पा रही है Parliament तक, हमारा विकास नहीं हो पा रहा है, हमें हमारी संस्कृति की चिंता है, तो ये सारी चीज़ें तो हो गई इनके सामने। लेकिन क्यों नहीं डाल पा रही गवर्नमेंट इनको छठी अनुसूची के में, तो इसके पीछे भी रीज़न जान लेते हैं। देखिए, लद्दाख को छठी अनुसूची में शामिल करना मुश्किल है। इसमें ये बात स्पष्ट बोली गई है संविधान में कि जो छठी अनुसूची है वो सिर्फ और सिर्फ पूर्वोत्तर राज्यों के लिए है, यानी जो ईस्टर्न जो हमारे स्टेट हो गए उनके लिए ही बनाई गई है। बाकी जो आदिवासी हैं उनके लिए, आदिवासी क्षेत्र है उनके लिए पांचवी अनुसूची है। Sixth Schedule जैसे देखा जाए तो सिर्फ और सिर्फ असम, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय इनके लिए ही है। अभी आऊंगा मैं, बात करूंगा Sixth Schedule मतलब क्या है इसका, क्यों इसके पीछे इतना बवाल हुआ पड़ा है, क्यों चाहते हैं कि हमें Sixth Schedule के अंदर चीज़ों हमें डाला जाए, सब चीज़ों की हम बात करने वाले हैं। तो इनके लिए कहा गया है कि आपके लिए पांचवी अनुसूची है अगर आदिवासी क्षेत्र हैं तो। जो विशेष रूप से देखिए, आप बात करूं तो यहाँ पर हो गया पूर्वोत्तर के ये जो राज्य हैं, पूर्वोत्तर राज्य, इनके बाहर किसी भी राज्य को आज तक किसी छठी अनुसूची में शामिल नहीं किया गया। इवन मणिपुर, जहाँ पर कुछ भागों में, जहाँ पर कुछ भागों में आदिवासी बहुत ज़्यादा जनसंख्या में है, वहाँ, वहाँ पर भी छठी अनुसूची में इनको शामिल नहीं किया गया। इवन बात करूँ नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, वहाँ पर भी आ, क्या कह रहे हैं कि आदिवासी क्षेत्र बहुत ज़्यादा है, तब भी उनको छठी अनुसूची में नहीं डाला गया।
अगर लद्दाख को छठी अनुसूची में डाल देंगे तो ये और बाकी जो राज्य बैठे हैं ये भी आ जाएंगे ना कि भी हमें भी डालो, और भी मांग उठ जाएंगी इनकी कि हमें भी डालो, हमें भी डालो। तो एक तरीके से एक गवर्नमेंट यहाँ पर बंधी हुई है कि नहीं, सिर्फ चार राज्य हैं, चारों के लिए ही बनाई गई थी। किस, किस कमेटी के तहत? बारदोलोई कमेटी के तहत ये Sixth Schedule की स्थापना की गई थी। ध्यान रखना, Sixth Schedule नहीं, यहाँ पर ऑटोनॉमस काउंसिल के एक तरीके से स्थापना की गई थी, तो ये इस चीज़ का ध्यान रखना। अब नागालैंड के कुछ क्षेत्र हो गए तो इनको भी नहीं डाला जा रहा छठी अनुसूची के अंदर। हालांकि ऐसा नहीं है कि सरकार डाल नहीं सकती, सरकार एक संविधान में संशोधन करे, एक विधेयक लाए तो भैया ऑब्वियसली इनको डाल सकती है। लेकिन वही हो गया ना, अगर डाल दे तो और भी तो राज्य हैं, वो भी कहेंगे कि हमें क्यों नहीं डाला, हमें भी डालो वहां पर, फिर यहाँ पर मांगे उठने लग जाएंगी। अब करेंगे बात क्या है, देखिए छठी अनुसूची में डालने के पीछे क्यों इतना जोर दिया जा रहा है कि हमें छठी अनुसूची में डाला जाए, आओ जरा इसके बारे में बात कर लें। आर्टिकल 244 ध्यान रखना, 244 में छठी अनुसूची में कुछ पावर्स हैं उनके बारे में बताया गया है, कुछ क्या सारी की सारी पावर्स इसके अंदर बताया गया है कि ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के बारे में बात की गई है कि इसका गठन किया जाएगा, ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल यानी एडीसी का गठन किया जाएगा। बात करेंगे एडीसी क्या है। एडीसी के पास क्या होती है कि पावर है। एडीसी के पास पावर ये है कि वो विधायी, कानूनी यानी कि कानूनी, न्यायिक, इवन न्याय करने की शक्ति, इवन अपने अपने क्षेत्र को कैसे चलाया जाए इसके लिए अपने वो कानून बना सकती है। समझो जरा, मैं कह रहा हूँ कि हरियाणा है, ठीक है, हरियाणा में आपने रोहतक का नाम सुना होगा, या फिर चलिए एक काम करते हैं राजस्थान का नाम ले लेते हैं। राजस्थान में मान लो ये जयपुर है, ठीक है, अरे चल जा भैया तुम काहे दोहे दौरे पड़ रहे हैं तुमको। मान लो ये जयपुर है, ठीक है, ये जयपुर है। अब ये जयपुर के जो लोग हैं, जयपुर के लोग क्या मांग करने लगे कि हमें छठी अनुसूची में डाल दो। अगर जैसे ही इनको छठी अनुसूची में डाल दिया जाएगा तो एक तरीके से समझो राजस्थान तो एक पूरा राज्य है, पूरा राज्य है, तो ये जयपुर भी एक राज्य के अंदर एक छोटा राज्य के बन जाएगा। यहाँ पर भले ही इसको राजस्थान के अंदर राज्य का दर्जा दिया गया, मतलब कि जयपुर जो है वो आएगा राजस्थान के अंदर ही, यानी कहेंगे कि जयपुर कहाँ पड़ता है, राजस्थान के, राजस्थान राज्य का हिस्सा है, लेकिन जयपुर के पास पावर आ जाएगी राज्य के जितनी, यानी जैसे राज्य के पास पुलिस है, अपना कानून बनाने की पावर है, वहाँ का न्याय संभालने की पावर है, सेम टू सेम इस जयपुर के पास पावर आ जाएगी अपना ये सारा काम करने की। समझो एक पूरे राज्य के अंदर एक छोटा हिस्सा जो है उसको राज्य का दर्जा दे दिया जाएगा, यानी स्टेट का दर्जा, स्टेट का दर्जा तो नहीं दिया जाएगा, स्टेट की पावर दे दी जाएंगी सारी की कि आप संभाल लो अपना सारा काम। तो ये है, ये है छठी अनुसूची की पावर्स। अब आप देखिए कितनी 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 पावर आएगी इनके पास। इवन अपने लिए कानून बना सकते हैं यार, अपने लिए न्याय कर सकते हैं, वो छोटे छोटे कोर्ट्स का निर्माण कर सकते हैं। सोचो किसी स्टेट के, किसी स्टेट के एक छोटे से हिस्से को इतनी पावर दे दी जाए तो भाई वो तो इवन यहाँ पर अगर कोई स्टेट अपने आ, कोई कानून लेके आती है तो वो यहाँ पर, यहाँ पर जो जहाँ पर एडीसी बनी हुई है वहाँ पर तो वो लागू भी नहीं होगा, लागू भी होगा तो इनसे संशोधन संशोधन करवाया जाएगा, उनमें कुछ चीज़ें हटवाई जाएंगी तब जाके लागू होगा। तो इतनी पावर दे दी जाएंगी वहाँ।
तो एक तो ये हो गया। अब छठी अनुसूची में जो चार राज्य, जैसे मैंने कहा, अरे क्या हो रहा है, जो चार राज्य हैं, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, इन्हीं को ही वहाँ पर विशेषाधिकार प्रावधान शामिल करने के, मतलब यहाँ पर इनको शामिल किया गया है। अब सुनो, ऑटोनॉमी स्टेट क्या है, जो चार ऑटोनॉमी स्टेट है अपने पास, जिनकी गठन के, किसके द्वारा किया गया था, राज्यपाल के द्वारा इनको मतलब बनाया या फिर मतलब एक तरीके से पुनर्गठित किया जा सकता है। अब मैं कहूँ कि जहाँ पर ये बने हुए हैं, जिनको छठी अनुसूची में डाला गया है, तो वहाँ पर अगर संसद कानून बनाती है या फिर राज्य कानून बनाती है तो उनके जो कानून है वो सीधे तौर पर यहाँ पर लागू नहीं होंगे, या तो उनको थोड़ा बहुत संशोधन करना होगा या कुछ चीज़ें हटानी होंगी, तो वहाँ पर जाके वो चीज़ें लागू होंगी। और ये सारी चीज़ें कौन डिसाइड करेगा, ये राष्ट्रपति और राज्यपाल के द्वारा ही चीज़ों को डिसाइड किया जाएगा वहाँ पर, या ऑटोनॉमस काउंसिल होती है, ये अपना फैसला देंगे, ये इनके पास जाएंगे, फिर ये डिसाइड करेंगे, ठीक है। जिला परिषद सुनो जरा, काउंसिल डिस्ट्रिक्ट, मतलब इसको क्या कहते हैं, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल। डिस्ट्रिक्ट काउंसिल क्या होती है, देखिए हर एक ये जो स्वायत्त जिले हैं इनके अंदर डिस्ट्रिक्ट काउंसिल होगी, और इन डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के अंदर प्रत्येक डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के अंदर तीस सदस्य होंगे। इन तीस सदस्यों के अंदर तीस सदस्य जो हैं, जिनका चार सदस्यों का जो है वो राज्यपाल के द्वारा नॉमिनेटेड होंगे, जिनमें मतलब, मतलब कि तीस हैं, तीस में से चार को जो राज्यपाल चुन के आगे भेज देंगे, छब्बीस जो बच गए, छब्बीस का तो वहाँ पर चुनाव के द्वारा वह आगे आएंगे। जो चुनाव के द्वारा आगे आए उनका काम जो है वो पाँच साल के लिए होगा, और जो चार जो है वो राज्यपाल के द्वारा चुने गए हैं उनको क्या होगा, वो जब तक राज्यपाल चाहेंगे उसकी इच्छा अनुसार तक वो पद पर बने रहेंगे। प्रत्येक स्वायत्त क्षेत्र में भी एक अलग क्षेत्रीय यानी रीजनल काउंसिल होगी। क्लियर यहाँ पर, यानी जहाँ पर एक छोटी छोटी और मतलब हिस्सों में और पावर डिवाइड कर दी जाएगी। अब जरा इनकी पावर और देख लो, काउंसिल की पावर क्या होंगी, देखिए जिला हो गया या क्षेत्रीय परिषद होगी यानी रीजनल काउंसिल होगी या डिस्ट्रिक्ट काउंसिल होगी, तो उनके पास क्या क्या पावर आएंगी। देखिए वो पावर के लिए तो भैया भूमि, ये जो लैंड है, जो फॉरेस्ट है, जो पानी है, जो एग्रीकल्चर है, जो ग्राम प्रशासन है, जो संपत्ति का उत्तराधिकारी है, विवाह एवं तलाक, सामाजिक रीति रिवाज, इनको लेकर वो कानून बना सकते हैं। यानी कुछ बचा ही नहीं, सारी की सारी चीज़ें तो वो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल ही करने लग जाएंगी वहाँ पर। लेकिन ये कानून बनाना है तो इनके लिए पहले इनको क्या होगा, राज्यपाल की अनुमति या सहमति लेनी आवश्यक है। अब वे जनजातियां के माध्यम से मुकदमों एवं मामलों की सुनवाई के लिए, मतलब कुछ जनजातियां होती हैं, अगर उनमें कुछ अनबन हो गई है तो उनके लिए वो वहां पर न्यायालयों का भी गठन कर सकते हैं और न्याय भी दे सकते हैं। इतनी ज़्यादा पावर तो इनको दी जा रही है, अपील सुन सकते हैं। अब देखिए हाई कोर्ट का भी यहाँ पर इनके ऊपर कितना अधिकार होगा ये ये डिसाइड भैया राज्यपाल के द्वारा किया जाएगा, स्पेसिफाई किया जाएगा कि जुरिडिक्शन कितना होगा हाई कोर्ट का यहाँ पर। अब जिला परिषद जो है उनके अंदर जिला परिषद में जो प्राथमिक स्कूल, औषधालय, बाजार, मत्स्य पालन, सड़क कि इनका इनकी स्थापना, निर्माण, प्रबंधन, ये सारा काम ये देखने वाले हैं। मैंने क्या कहा, एक स्टेट के अंदर एक छोटा स्टेट बन रहा है यहाँ पर, तो ये ऑब्वियसली यहाँ पर इनके लिए तो होगा ना, हमें सिक्स शेड्यूल के अंदर डाला जाए, स्टेट ना बनाया जाए तो हमें सिक्स शेड्यूल के अंदर डाला जाए। तो सिक्स शेड्यूल है वो स्टेट का स्टेट नहीं कहलाएगा, लेकिन स्टेट की सारी पावर यहाँ पर रहेंगी। सरकार कह रही है कि हम सिक्स शेड्यूल के अंदर तो नहीं डाल सकते, हम पांचवी अनुसूची के अंदर डाल देंगे, लेकिन इसके अंदर भी पावर है। अगर डाल दिया जाएगा सिक्स शेड्यूल के अंदर तो और भी राज्य हैं वो भी खड़े हो जाएंगे कि हमें भी सिक्स शेड्यूल के अंदर डालो। तो जितनी अनुसूचियां, ऐसे नहीं है कि अनुसूचित क्षेत्र अनुसूचित जनजाति नहीं है, है लेकिन उनको डाला किसके अंदर जाता है, पांचवी अनुसूची के अंदर। सिक्स शेड्यूल के अंदर क्यों नहीं डाला? क्योंकि स्पेशली चार राज्यों के लिए ही बनाई गई थी। अब उन चार राज्यों से किसी दूसरे राज्य को, मतलब कि पांचवें राज्य को आज तक नहीं दी गई। तो एक तरीके का ये है, अगर डाल दिया जाएगा तो और भी राज्य हैं वो आकर खड़े हो जाएंगे, तो सरकार के सामने ये सारी प्रॉब्लम आ रही है। खैर देखते हैं आने वाले टाइम में क्या होगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों की चीज़ें समझ में आई होंगी। समझ में आई होगी तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, और ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर दीजिए वीडियो को भी और चैनल को भी। और ये पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगी, आ, अरे क्या कर रहे हो बीच, पीडीएफ मिल जाएगी, एक तो ये चलता ही भी नहीं है। हाँ भाई, पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगी, कहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया मिलेगा टेलीग्राम का, तो टेलीग्राम को जाकर ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आप लोगों को इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। साथ ही साथ फेसबुक ग्रुप का, फेसबुक पेज का, काफ़ी सारे वहाँ पर लिंक दिए हुए हैं, आप किसी पर भी जाकर ज्वाइन कर लीजिए, आपको वहाँ पर इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। यानी लिखने की ज़रूरत नहीं है, लिखने का काम मैंने कर दिया है, सारी सारी की चीज़ें आपको लिखी लिखाई मिल जाएंगी। Thank you for watching this video.